पिछले वीडियोस में हम दिल्ली सल्तनत का अध्ययन कर रहे थे, जिसके अंतर्गत हमने गुलाम वंश के शासक इल्तुतमिश तक अध्ययन किया था। आज के वीडियो में हम रजिया सुल्तान से कंटिन्यू करेंगे। रजिया रजिया ने 1236 से 1240 ईस्वी तक शासन किया। रजिया के लोगों का समर्थन था, परंतु बदायूं, मुल्तान, हांसी व लाहौर के गवर्नर उनके विरोधी थे। इल्तुतमिश के समय वजीर निज़ामुल मुल्क मोहम्मद जुनैदी भी रजिया का विरोधी था। अन्य विरोधियों में मलिक अलाउद्दीन जानी, कबीर अयाज खां, मलिक गिजुद्दीन सलारी एवं मलिक सैफुद्दीन कुची थे। रजिया के विरुद्ध पहला विद्रोह लाहौर के गवर्नर कबीर अयाज खां ने किया। रजिया के समय से सुल्तान व तुर्क अमीरों के बीच संघर्ष की शुरुआत हुई, जो कि बलबन के सत्तारूढ़ होने तक जारी रही। रजिया ने पर्दा त्याग कर पुरुषों के समान कुबा, कोट व कुलाह टोपी पहनकर दरबार में आना शुरू किया। रजिया ने अबीसीनियाई हब्सी जलालुद्दीन याकूत को अमीर आखूर अश्वशाला का प्रधान के पद पर नियुक्त किया। ऐतगिन को बदायूं का एवं अल्तुनिया को भटिंडा तबर हिंद का इक्तेदार नियुक्त किया। ऐतगिन को अमीर हाजिब भी बनाया। बारह सौ अड़तीस ईस्वी में ख्वारिज्म के शाह सूबेदार मलिक हसन कारलुक ने मंगोलों के विरुद्ध रजिया से सहायता मांगी। रजिया ने उनसे सहानुभूति प्रकट करते हुए बरन बुलंदशहर की आय देने का वादा किया, किंतु सैनिक सहायता नहीं दी। अल्तुनिया ने विरोध कर एवं अमीरों से रजिया के भाई बहराम शाह को गद्दी पर बिठवा दिया। रजिया ने अल्तुनिया से विवाह कर चतुराई से उसे अपनी ओर मिला लिया, किंतु रजिया बहराम शाह से पराजित हुई एवं मार्ग में डाकुओं ने रजिया व अल्तुनिया की अक्टूबर 1240 ईस्वी में कैथल के पास हत्या कर दी। इतिहासकार रजिया की असफलता का कारण गुलाम सरदारों की महत्वाकांक्षा एवं रजिया का महिला होना मानते हैं। मिनहाजुद्दीन सिराज के अनुसार रजिया ने सभी बादशाही गुण विद्यमान थे, किंतु उसके महिला होने के कारण ये सब गुण बेकार थे। रजिया ने मुहज्जब उद्दीन को वजीर नियुक्त किया। रजिया ने अपने सिक्कों पर उम्दतुल निस्वा का विरुद्ध धारण किया, जिसका अर्थ होता है महिलाओं में अनुकरणीय। रजिया ने बलबन को अमीर शिकार पद पर नियुक्त किया। रजिया के बाद मुइनुद्दीन बहराम शाह सुल्तान बने, जिन्होंने 1240 ईस्वी से 1242 ईस्वी तक शासन किया। बहराम शाह ने नायब मुमलकत के पद का सृजन किया। इख्तियारुद्दीन ऐतगिन प्रथम नायब बना। अब सत्ता के तीन केंद्र हो गए, सुल्तान, नायब और वजीर। इसके शासनकाल में 1241 ईस्वी में लाहौर पर मंगोल आक्रमण हुआ। बहराम शाह ने बलबन को हांसी व रेवाड़ी की जागीर प्रदान की।
बहराम शाह के बाद अलाउद्दीन मसूद शाह 1242 से 1246 ईस्वी तक सुल्तान रहे। यह रुकनुद्दीन फिरोज शाह के पुत्र थे। इन्होंने सारी शक्तियाँ चालीसा को सौंप दी एवं नाम मात्र के सुल्तान रहे। इन्होंने बलबन को अमीर हाजिब नियुक्त किया। नासिरुद्दीन महमूद 1246 से 1265 ईस्वी तक सुल्तान रहे। यह इल्तुतमिश के पुत्र थे। बलबन के सहयोग से मसूद शाह को हट गद्दी से हटाकर ये सुल्तान बने थे। ये धार्मिक स्वभाव के थे। वे खाली समय में कुरान की नकल करते थे। बलबन ने अपनी पुत्री का विवाह नासिरुद्दीन से किया। इस समय वास्तविक शक्ति बलबन के हाथों में थी। इन्होंने 1249 ईस्वी में बलबन को उलूग खां की उपाधि प्रदान की एवं नायब ममलकत नियुक्त किया। बारह ईस्वी में भारतीय मुसलमानों का नेता इमादुद्दीन रेहान बलबन के स्थान पर नायब बना। बारह ईस्वी में बलबन पुनः नायब बना। इतिहासकार मिनहाजुद्दीन सिराज तबकात नासिरी के लेखक उनके मुख्य काजी थे। तबकात नासिरी नासिरुद्दीन महमूद को समर्पित है। मिनहाज ने नासिरुद्दीन को दिल्ली का आदर्श सुल्तान माना है। नासिरुद्दीन अपनी साधारण आदतों के कारण दरवेश राजा के नाम से जाना जाता था। बारह सौ पैंसठ ईस्वी में नासिरुद्दीन की मृत्यु के बाद बलबन सुल्तान बना। बलबन ये बारह सौ पैंसठ ईस्वी से बारह सौ सत्तासी ईस्वी तक सुल्तान रहे। बलबन का मूल नाम बहाउद्दीन था। उसे मंगोलों ने ख्वाजा जमालुद्दीन को बेच दिया था। बलबन भी इल्बरी तुर्क था। बलबन ने सुल्तान बनने से पहले 20 वर्ष तक नासिरुद्दीन महमूद के वजीर के रूप में कार्य करते हुए सुल्तान की शक्तियों का उपयोग किया। वह सुल्तान न होते हुए भी सुल्तान के छत्र का उपयोग किया। बलबन का राजत्व सिद्धांत लोह और रक्त की नीति तथा प्रतिष्ठा, शक्ति व न्याय पर आधारित था। उनके अनुसार सुल्तान संसार में ईश्वर का प्रतिनिधि, नायब खुदाई और पैगंबर के बाद सुल्तान का स्थान आता है। बलबन ने अपने पुत्र बुगरा खां को कहा कि राजा में देवत्व का अंश होता है, उसकी समानता कोई मनुष्य नहीं कर सकता। बर्नी ने तारीख फिरोज शाही में बलबन के राजत्व सिद्धांत की विस्तृत विवेचना की है। सुल्तान की प्रतिष्ठा बढ़ाने के लिए बलबन ने चालीसा का दमन बड़े क्रूर तरीके से किया। बदायूं के गवर्नर बकबक को जनता के सामने कोड़ों से पिटवाया। अवध के शासक हैबात खां के भी 500 कोड़े लगवाए तथा बंगाल के तुगरिल से पराजित होने पर अवध के शासक अमीन खां को अयोध्या के फाटक पर लटकवा दिया। बलबन ने स्वयं को फिरदौसी के शाहनामा में वर्णित अफराशियाब का वंशज माना है एवं शासन को ईरानी आदर्श के आधार पर व्यवस्थित किया। बलबन ने सैनिक सेवाओं के बदले दी हुई जागीरों की जाँच कराई एवं अयोग्य सैनिकों को पेंशन देकर सेवा मुक्त किया। बलबन के समय वजीर का महत्व घट गया, वह नायब का पद समाप्त हो गया। सामंतों की गतिविधियों पर नजर रखते हुए गुप्तचर विभाग दीवान बरीद की स्थापना की। पहली बार बलबन ने ही गुप्तचर विभाग की स्थापना की थी।
बलबन ने दीवान अर्ज़ सैन्य विभाग की स्थापना की एवं इमादुल मुल्क को सेनाध्यक्ष नियुक्त किया। अपनी प्रतिष्ठा बढ़ाने के लिए दरबार में गैर इस्लामी प्रथाओं की शुरुआत की, जिसमें सिजदा, घुटने के बल बैठकर सुल्तान के समक्ष सिर झुकाना और पायबोस, सुल्तान के पैर चूमना जैसी ईरानी प्रथाएँ एवं नौरोज के त्यौहार, जो कि ईरानी त्यौहार है, मनाना प्रारंभ किया। अपने पौत्रों के नाम भी ईरानी रखे, जैसे कैकुबाद, कैखुसरो, क्यूमर्स। मंगोल आक्रमण से बचने के लिए उत्तरी पश्चिमी सीमा पर किलों की श्रृंखला बनाई। बलबन ने संपूर्ण सीमांत प्रांत को दो भागों में विभाजित किया। सुनम व समाना के प्रांत छोटे पुत्र बुगरा खां को और मुल्तान, सिंध और लाहौर को बड़े पुत्र मोहम्मद खां को सौंपा। बलबन का बड़ा पुत्र मोहम्मद खां बारह सौ छियासी ईस्वी में तैमूर खां के नेतृत्व में हुए मंगोल आक्रमण का सामना करते हुए मारा गया। शहजादा मोहम्मद को बलबन ने शहीद की उपाधि दी। बलबन मोहम्मद की मृत्यु से टूट गया और एकांत में फूट फूट कर रोता था। हालाँकि दरबार में वे गंभीर व्यवहार ही रखता था। 1279 ईस्वी में बंगाल के सूबेदार तुगरिल खां ने विद्रोह किया एवं तुगरिल ने सुल्तान व मुगीसुद्दीन की उपाधि धारण की एवं खुतबा पढ़वाकर अपने नाम के सिक्के भी चलवाए। बाद में बलबन ने विद्रोहियों का क्रूर तरीके से दमन किया। बलबन के समय मेवात, अलवर, दोआब, अवध, कटिहार, बुंदेलखंड हिंदू विद्रोह के प्रमुख केंद्र थे। अमीर खुसरो एवं अमीर हसन दहलवी ने अपना साहित्यिक जीवन शहजादा मोहम्मद के समय में ही प्रारंभ किया। अमीर हसन दहलवी उच्च कोटि का गज़ल लेखक था, जिसके कारण उसे भारत का सादी भी कहा जाता था। अमीर हसन भी अमीर खुसरो की भांति निज़ामुद्दीन औलिया के शिष्य थे। बलबन ने फारसी के महान कवि शेख सादी को भी दरबार में आमंत्रित किया, किंतु वह अपनी वृद्धावस्था के कारण नहीं आ सका। बलबन की मृत्यु के बाद उसका अयोग्य पौत्र कैकुबाद उत्तराधिकारी हुआ। यद्यपि बलबन ने कैखुसरो को अपना उत्तराधिकारी चुना था, कैकुबाद को लकवा होने पर तुर्क अमीरों ने उनके शिशु पुत्र शमशुद्दीन क्योमर्स के नाम से गद्दी पर बैठा दिया। बलबन का दूसरा पुत्र बुगरा खां बंगाल की सूबेदारी से ही संतुष्ट रहा। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी, जो कि आरिज मुमालिक था, ने कैकुबाद व क्यूमर्स की हत्या कर गुलाम वंश को समाप्त कर दिया और खिलजी क्रांति का सूत्रपात किया। इतिहासकार हबीबुल्लाह ने बलबन के शासनकाल को सुदृढ़ीकरण का काल कहा है। के ए निज़ामी ने कहा है कि बलबन एक उत्तम अभिनेता था, जो अपने दर्शकों को आधुनिक फ़िल्म सितारों की भांति मंत्रमुग्ध रखता था। बलबन ने 1279 ईस्वी में ख्वाजा नामक अधिकारी की नियुक्ति की, जो इक्तेदारों पर नियंत्रण रखता था। बलबन ने इक्ता को अपने उत्तराधिकारियों को स्थानांतरित करने पर रोक लगा दी। बलबन ने आदेश जारी किया कि अधिशेष की राशि इक्ता से सुल्तान के कोषागार में भेजी जाए। बलबन एक मलिक होते हुए खान हो गया और फिर वह सुल्तान बन गया। बलबन पहला भारतीय मुस्लिम शासक था जिसने स्वयं को जिल्ले इलाही, ईश्वर की छाया कहा तथा यह उपाधि सिक्कों पर अंकित करवाई। बलबन का वजीर ख्वाजा हसन बसरी था, किंतु वह अधिक प्रभावी न बन सका क्योंकि बलबन के काल में वजीर की शक्तियाँ निम्नतम बिंदु पर जा पहुँची। बलबन साधारण व्यक्तियों से नहीं मिलता था। बलबन ने कहा था, जब मैं किसी तुच्छ परिवार के व्यक्ति को देखता हूँ तो मेरे शरीर की प्रत्येक नाड़ी क्रोध से उत्तेजित हो जाती है। इतिहासकार बर्नी लिखता है कि बलबन की मृत्यु से दुखी हुए मलिकों ने अपने वस्त्र फाड़ डाले और सुल्तान के शव को कब्रिस्तान ले जाते हुए अपने सिरों पर धूल फेंकी। वह चालीस दिन तक बिना बिस्तर के ज़मीन पर सोए। Thank you.